नमस्कार, कैसे हो नन्हे दोस्तों? आज की ये जो सोमवार है, ये जो हफ्ते की पहले दिन है, बहुत अच्छे से शुरू किए हो, है ना? वैसे हफ्ते के पहला दिन तो रविवार होता है। <laughs> तो चलो शुरू करते हैं Sukumar Ray के लिखी हुई जो नाटक हम लोग पढ़ रहे थे या सुन रहे थे कहानी के आकार में, हिंगशुटी या Jalnewali, इस नाटक के चौथा यानी कि आखिरी पर्व को चलो सुन लेते हैं। हिंगशुटी चैप्टर 4, लेखक Sukumar Ray. हिंसा या जलन कहने लगी, देखा देखा वो लोग मुझे बुरा कह रहे हैं, बहुत ही गंदा कह रहे हैं, इसीलिए तो मैं उन लोगों के पास थोड़ा सा भी नहीं भटकती। और देख तुम लोग देखो मुझे अच्छे कहते हो, अपने मन के अंदर प्यार से मुझे पालते हो, मुझे रखते हो, इसीलिए तुम मेरा तुम लोगों के साथ इतना मधुर संपर्क है। आओ आओ हम लोग तीनों लोग मिलकर एक गाना गाते हैं। जहाँ तक ये बोला, जहाँ तक ये बोली हिंसा ने, जलन ने, और वहाँ तक जलन पहली लड़की और दूसरी लड़की, ये तीनों मिलके एक गाना गाना गाने लग गए। हम लोग भाई अच्छे हैं, तुम लोग बुरे हो, हम खा हम लोगों को मिलेगी मिश्री, तुम लोगों को मिलेगी नीम, हम लोगों को मिलेगा खिलौना, तुम और देखो हम लोगों को मिलेगी मिठाई, तुम लोगों को तो नहीं मिला, और अगर मिले भी तो वो भी थोड़ा थोड़ा। हम लोग सोएंगे गद्दे पे, माँ के एकदम बगल में, तुम लोग सोना अंधेरे में, अकेले डर से कांपते हुए। हम लोग जाएंगे जामतारा, चढ़ेंगे ट्रेन, और अगर चिल्लाते हो तुम साथ ले जाओ, हम कहेंगे ठेंगा। हम लोग चलेंगे छाती फुला के, रंग बिरंगे जूता पहना के। तुम लोग तो हो बुद्धू, गंदा और बहुत ही लोभी। तुम लोग नाचते हो बेताला। हम लोग पहनेंगे रेशम और पाएँगे गहना। तुम लोगों को तो नहीं मिला, इसीलिए तुम्हें नहीं आदत है सहना। हम लोग होंगे लाट पे लाट, तुम लोग जाओ जाओ। अगर तुम चाहोगे कुछ तब भी गला पकड़ देंगे हम। ये सारे तो भाई अपने अपने मन की बातों से अपने ही सुर बेताल में, सुर असुर में गाने लग गए। और गाना ख़त्म जहाँ तक हुआ, पहली लड़की बोली, अरे देखा कितनी मीठी बोली है, कितनी मीठी बोल के ये जलन कैसे बातें कर रही है, देख देखो देखो हिंसा कैसे बातें कर रही है। तो दूसरी लड़की बोली, हाँ और हम लोगों को कितना प्यार करती है <laughs> और उन लोगों को थोड़ा सा भी प्यार नहीं करती। तो हिंसा यानी कि जलन कहने लगी, तब मैं आऊँ अभी, हाँ तब मैं जाऊँ, है ना, हाँ मुझे याद तो रखोगे ना तुम दोनों। देखो मैं मेरा एक छाप छोड़ के जाता हूँ, मैं मेरा एक छाप छोड़ के जाती हूँ। ये कहकर काली काली उंगलियों से पहली और दूसरी लड़की दोनों के ही गाल में वो छाप छोड़ के चली गई। और स्वप्न बुरी यानी स्वप्न दादी अपना स्वप्न की जाल को हटा लिए और जहाँ तक उन्होंने हटा लिए वहाँ तक सारे बच्चे धीरे धीरे नींद से जागने लग गए। तीसरी बच्ची, तीसरी जो बच्ची थी वो सबसे पहले नींद से जागी और कहने लगी, माँ, अरे अरे हम कब सो गए थे पता ही नहीं चला। चौथी लड़की बोली, हाँ और कितना अजीब सा एक सपना नहीं देख रहे थे, वो कोई एक हिंसा है, बोले तो हम्म, वो ऐसा कोई है ना। तो पांचवी लड़की बोली, हाँ कितना आश्चर्य की बात है, मैं भी वैसे ही देखी हूँ और उस हिंसा की तो उस उन लोगों के साथ ज़्यादा बातचीत होती है, ज़्यादा दोस्ती है। तीसरी लड़की बोली, हाँ उन लोगों के मन के अंदर रहती है वो। चौथी लड़की बोली, हाँ और तीखा तीखा बात बना के खाती रहती है। पहली लड़की बोली, हैं तेरे गाल में क्या है?
तो तीसरी, चौथी और पांचवी लड़की बोली, हैं, तब क्या सही में वो छाप छोड़ के गई है क्या? तो दूसरी लड़की भयंकर तौर पे अपने गालों में जो काले दो उंगलियों के दाग है उसको मिटाने की कोशिश करने लगी। तो सारे लोग कहने लगे, अरे कितना गंदा है, कितना कितना बदमाश है। तो पहली लड़की बोली, और कहने, कहना है इसको कि हम लोगों के साथ दोस्ती करेगी। हम्म। तो दूसरी लड़की बोली, कभी नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं दोस्ती करना मुझे, कभी नहीं दोस्ती करनी मुझे। तो पहली लड़की बोली, हम्म, ऐसे भी नहीं और सपनों में भी नहीं। जहाँ तक पहली लड़की ये बोली, वहीं सारे पांच बच्चियाँ, सारे पांच, पांचों बच्चियाँ एक साथ कहने लगी, कभी नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं। और इस शपथ के साथ ही इस नाटक का, इस कहानी की अंत होती है। तो बच्चों, क्या हम समझ पाए? इस पूरे कहानी में हमने देखा कि जलन दूसरों के अच्छा होने से या दूसरे का कोई भी चीज़ से अगर हमें जलन हो, वो चाहे हम सजाग होकर हमें जलन महसूस हो या हमें पता नहीं, हम सपनों में या मन की गहराई में ही अगर वो जलन छुपी हुई हो, तो बच्चों ध्यान में रखना, वो हमेशा हमारे चेहरे में झलक के ही जाता है। तो सबसे अच्छी बात है हिंसा या द्वेष या जलन के साथ दोस्ती नहीं करनी। हमारे पास जितना है, हमारी शत प्रतिशत कर्म से जितना मिलता है, सच्चाई के साथ, प्यार के साथ, उसमें ही खुश होना चाहिए, है ना? तो हम भी क्या शपथ लेते हैं? कभी नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं। तो चलो दोस्तों, आज के लिए यहाँ तक ही। टाटा।